कृपया हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएँ।
झारखंड विधानसभा चुनाव में दूसरे चरण का मतदान 7 नवंबर को होना है। इस चरण में सिमडेगा विधानसभा सीट के लिए भी वोट डाले जाएंगे। गुमला से अलग होकर जिला बना सिमडेगा विधानसभा सीट खूंटी लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इस क्षेत्र में भाजपा का प्रभाव रहा है। यह सीट अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है। 2014 के झारखंड विधानसभा चुनाव में इस सीट पर भारतीय जनता पार्टी की विमला प्रधान ने झारखंड पार्टी के उम्मीदवार मेनन इक्का को पराजित किया था। 2005 में सिमडेगा विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस की टिकट पर नियल तिर्की विधायक बने थे। सिमडेगा विधानसभा सीट से साल 2009 के चुनाव में विमला प्रधान को पहली बार विधायक बनने का गौरव प्राप्त हुआ। 2014 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने एक बार फिर विमला प्रधान पर भरोसा किया। इस चुनाव में विमला प्रधान विजय हुई। इस चुनाव में बड़ा उलटफेर करते हुए झारखंड पार्टी के एनोस एक्का की पत्नी मेनन इक्का ने बयालीस हजार एक सौ उनचास वोट हासिल कर दूसरे स्थान पर रही थी, जबकि कांग्रेस पार्टी के बेंजामिन लकड़ा बीस हजार छह सौ एक वोट हासिल कर तीसरे स्थान पर रहे थे। वहीं कांग्रेस से पाला बदलकर झारखंड मुक्ति मोर्चा में आए नील तिर्की ग्यारह हजार तीन सौ पचासी वोट हासिल कर चौथे स्थान पर रहे थे। खूंटी लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में आने वाली यह सीट शुरुआत से ही कांग्रेस और भाजपा के लिए चुनावी जंग का अखाड़ा बनती रही है। भाजपा ने इस बार अपना उम्मीदवार बदल दिया है। वर्तमान विधायक विमला प्रधान का टिकट काटकर भाजपा ने shraddhanand besra को चुनावी मैदान में उतारा है। वहीं कांग्रेस से bhushan bara, जेवीएम से मोहन बढ़ाइक और झारखंड पार्टी से रेजी डुंगडुंग इस सीट पर चुनाव लड़ रहे हैं। सिमडेगा विधानसभा क्षेत्र में कुल मतदाताओं की संख्या दो लाख बाईस हजार एक सौ पचहत्तर है, जिसमें पुरुष मतदाता एक लाख दस हजार छह सौ सत्रह और महिला वोटर्स की संख्या एक लाख ग्यारह हजार पाँच सौ अंठावन है।